Hello viewers, hello ladies, welcome to this channel. हमारे इस चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, बदलती जीवन शैली, खान पान में बदलाव और प्रदूषण के कारण अक्सर महिलाओं के में पीरियड के दौरान बहुत अधिक दर्द होना बेहद आम समस्या है। माहवारी के दौरान जो दर्द होता है वो असहनीय होता है, बेचैनी होती है और कुछ महिलाएँ इससे बचने के लिए पेन किलर दवाएँ लेने लगती है, जो बेहद ही खतरनाक हो सकती है। फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम हर महीने होती है और इससे बचने के लिए पेन किलर्स नहीं लेनी चाहिए। अगर आपको हर महीने पीरियड्स में दर्द को सहना पड़ता है या फिर आप दर्द निवारक दवाओं का प्रयोग करती है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी है। फ्रेंड्स, प्रकृति ने हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें दी है जिनसे हम इस समस्या से प्राकृतिक तरीकों से निपटा जा सकता है। इस वीडियो में मैं उन सभी घरेलू उपायों व तरीकों को बताऊँगी जिनसे आप पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द को काफ़ी हद तक कम कर सकती हैं और समाप्त भी कर सकती है। ये सभी तरीके नेचुरल हैं, जिनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये तरीके प्रभावशाली भी हैं। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं धार्मिक जानकारियाँ, होम रेमेडीज़, होम टिप्स और टेक्निकल नॉलेज। सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नई वीडियो के अपलोड्स की जानकारी निरंतर मिलती रहेगी। तो आइए जानते हैं पीरियड्स के दर्द से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू उपाय। पहला, माहवारी पीरियड्स के समय पानी की मात्रा बढ़ा दें। सही मात्रा में पानी पिएं और यदि बेचैनी या तनाव हो तो पानी को गुनगुना गर्म करके पिए। गर्म पानी पीने से रक्त का संचार बढ़ेगा और इससे मांसपेशियों को आराम मिलता है और दर्द में कमी होती है। पीरियड्स के दौरान दालचीनी का प्रयोग करें। आधा टीस्पून दालचीनी में थोड़ी शक्कर मिलाकर गुनगुने पानी से मिल, गुनगुने पानी में मिलाकर पिए। मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द को कम करने के लिए तुलसी बहुत ही प्रभावशाली घरेलू उपाय है। तुलसी में कैफिक एसिड होता है, जिसमें पीरियड के दर्द को कम करने की अद्भुत क्षमता होती है। इसके लिए दो कप पानी में 20-25 तुलसी के कप के पत्ते डालकर उबालें। जब पानी एक कप रह जाए तो इसे ठंडा करके पी लें। इस प्रयोग को प्रत्येक दो तीन घंटे में रिपीट करें। आप तुलसी के पत्ते चाय में उबालकर भी पी सकते हैं। अगला उपाय है अदरक। अदरक पीरियड के दर्द में तुरंत आराम पहुंचाता है।
एक कप पानी में अदरक को बारीक काट कर उबालें। आप स्वादानुसार शक्कर भी मिला सकती हैं और इसे काढ़े, इस काढ़े को दिन में तीन बार भोजन के बाद सेवन करें। पीरियड्स के दौरान उन महिलाओं के दर्द संबंधी समस्या ज़्यादा होती है जिनके शरीर में कैल्शियम की कमी होती है। अतः जिन महिलाओं के हर महीने दर्द की समस्या रहती है, उन्हें रोज़ाना एक गिलास दूध का सेवन बहुत ज़रूरी है। अतः नियमित दूध का सेवन करें। अगला उपाय है पपीता। पपीता मासिक धर्म के दौरान होने वाले रक्त के प्रवाह को सही करने में मदद करता है। यदि मासिक धर्म के समय खून का प्रवाह सही नहीं होता है तो भी पेट में दर्द अधिक होता है। अतः पीरियड्स के दौरान पपीते का सेवन करें। पीरियड्स के दौरान यदि खून का प्रवाह सही नहीं हो रहा हो तो गर्म पानी से नहाएँ। इससे रक्त प्रवाह सही होगा। गर्म पानी से नहाने से पेट का दर्द तो सही होगा ही, शरीर के अन्य दर्द में भी राहत मिलेगी। यदि दर्द ज़्यादा हो रहा हो और सभी उपायों के बाद भी राहत नहीं मिल रही हो तो गर्म पानी की थैली से पेट पर सेक करें। इससे दर्द में तुरंत आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये थे पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द से छुटकारा पाने के कुछ आसान घरेलू उपाय। घरेलू उपचार, यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक के बटन पर क्लिक ज़रूर कीजिएगा। और यदि आपने हमारा यह चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay healthy. Thank you for watching my video.